नमस्कार किसान भाईयों स्वागत है आपका हमारे यूटीज चैनल हेलो युवा किसान पर किसान भाईयों आज हम आपको जो ये खेट दिखा रहे हैं ये किसान के दुआरा फरवरी अंत्व माहा में इसकी बॉय की गई थी एवंबवई के पश्षाथ इसमें पानी का प्रवा किया गया था किसान भाईयो आप इसका जमाव देखोगे तो बहुत ही अच्छा जमाव इसमें हुआ है इसमें किसान के द्वारा मैली का खाथ जो की मील के द्वारा प्राप्त होता है उसको एक बलसाथ सडाने के पश्षाथ इसको डाला जा रहा है भाईयो आप देखेंगे कि मैली का खाथ बिलकुल बारीक भुरबुरा हो चुका है जिससे इसके डालने में काफी आसानी हो रही है एवं ताजा खाथ डालने पर मैली का ये काफी गरम होता है जो गन्ने को नुकसान देता है किसान भाईयो किसान के द्वारा अच्छी उपज लेने के लिए इस खाथ का उप्योग गूलों में किया जा रहा है आप देखोगे कि खेत में काफी अच्छा जमाव के साथ साथ अच्छी ट्रिलिंग भी हुई है किसान के द्वारा अभी तक मात्र इसमें एक स्प्रे एनपी के अठारा ठारा ठारा जो सलफर युक्त होता है उसका उप्योग किया गया है तथा यूर्य खाथ के रूप में 25 किलो खाथ का उप्योग किया गया है ये खेतर मात्र तीन बिगे का है किसान भाईयो इसके साथ अगर आप सड़ी हुई गोबर का खाथ इस्तमाल करते हैं तो आपको और भी अच्छी पैदावार मिल सकती है किसान भाईयो सड़ी हुई गोबर का खाथ आप गन्ने के लिए खीची गई गूलों में उप्योग करें तो आपको अधिक लाप राप्त होगा किसान भाईयो किसान के द्वारा इस खेद को ट्रंच मैथर्ड के माध्यम से दो या तीन आँखों के गन्ने का उप्योग करके बोया गया है किसान भाईयो बोने के परशाद इसमें पानी का प्रभा किया गया था ध्यान लखें किसान भाईयो की पानी बहुत ही हलका देना होता है किसान भाईयो नालियो में पानी जादे ना भनने पाए इससे आपका गन्ना अच्छी जमाव के साथ साथ अच्छी ब्यात प्यदान करेगा किसान के द्वारा ट्रंच मैथर्ड का जो डिफ्रेंस है वो सबब पांच फिट रखा गया है किसान भाईयो गूल की जुताई करते समय ध्यान लखें कि गन्ने पर मट्टी बहुत हलकी जाए ज्यादा मट्टी गूल में ना जाने पाए इसका फायदा आपको ये होता है कि आपका जो ब्यात है वो मट्टी में नहीं दबता और टीलर मोटे होने के साथ साथ अच्छी बढभार प्राप्त करते हैं जादर जाने पर टीलर बारिक होकर उपर को बढभार करते हैं धन्यवाद किसान भाईयो झाल झाल